जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। असामाजिक तत्व, असामाजिक तत्व एक ह्यूमन सोसाइटी का अभिन्न अंग होते हैं। मतलब आप कितना ही चाह लें, लेकिन आप इन असामाजिक तत्वों को अपने बीच में से निकाल कर अलग नहीं कर सकते, क्योंकि आप इनके चेहरे को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। चेहरों का तो कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन संगठन, कई सारे संगठन ऐसे होते हैं जिनको कि आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। भले ही वो संगठन चाहे कुछ भी कहें कि भैया हम सामाजिक काम कर रहे हैं और हम पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं, हम सोशल वेलफेयर के लिए काम कर रहे हैं, कुछ भी कह रहे हैं, लेकिन अगर किसी संगठन का नाम बार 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 इस तरह की घटनाओं में आ रहा है जो कि देश में अशांति फैलाने के लिए की जा रही हो, तो कहीं ना कहीं उस संगठन को लेकर भौएं चढ़ ही जाती हैं। कुछ ऐसा ही इस समय हमारे देश में चल रहा है पीएफआई को लेकर, popular front of India PFI. चाहे आप हिजाब विवाद की बात कर लें, चाहे आप राजस्थान की बात कर लें, चाहे आप दिल्ली की बात कर लें, अधिकतर मामलों में आपको पीएफआई के नाम की सुगबुगाहट दिखी जाएगी। और अभी जिस तरीके से कुछ एक दस्तावेज प्राप्त हुए थे दो हज़ार सैंतालीस तक के मेमोरेंडम को लेकर, तो उसमें भी पीएफआई का नाम निकलकर सामने आया था और गज़वा हिंद का जिक्र भी एक बार फिर से हुआ था। ऐसे में कब तक पीएफआई प्रमुख तौर पर सामने आकर इन चीज़ों से अपना पल्ला झाड़ता रहेगा और कब तक भारत सरकार इसको यूं ही झेलती रहेगी, ये वाकई में एक चर्चा का विषय बन चुका है। क्योंकि अगर किसी संगठन का नाम बार बार इस तरीके से गलत चीज़ों में निकलकर सामने आ रहा है तो वाकई में उसको लेकर सोचा जाना जरूरी हो चुका है। कर्नाटका में बीजेपी युवा मोर्चा कार्यकर्ता की निर्मम हत्या, Uttar Pradesh के कानपुर में हिंसा, मध्य प्रदेश के खरगोन में सांप्रदायिक दंगा, राजस्थान के करौली में हिंसा, उदयपुर में दर्जी कन्हैयालाल का सिर काटना या फिर कर्नाटका में शिवमोगा में बजरंग दल कार्यकर्ता का कत्ल। एक संगठन का नाम बार बार इन सब में आया और वो है पीएफआई, मतलब कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया। हाल ही में पटना में पुलिस ने कई संदिग्धों को गिरफ्तार किया और इनके भी पीएफआई से जुड़े होने का दावा किया। लेकिन अब एनआईए बिहार में पीएफआई की जड़ें तलाश रही है। kerala हाईकोर्ट ने अपनी एक टिप्पणी में पीएफआई को एक चरमपंथी संगठन बताया था। हिंदूवादी संगठन पीएफआई को प्रतिबंधित करने की मांग लगातार करते रहे हैं और मीडिया में केंद्र सरकार के इस संगठन को प्रतिबंधित करने पर विचार करने की रिपोर्टें भी आती रही हैं। हालांकि अब तक झारखंड के अलावा कहीं भी पीएफआई पर बैन नहीं लगा है। झारखंड के बैन को भी अदालत में चुनौती दी गई है। वहीं पीएफआई अपने आप को एक सामाजिक संगठन बताता है जो दबे कुचले वर्ग के उत्थान के लिए काम करता है। पीएफआई सबसे पहले अगर हम बात करें तो चर्चा में तब आया था जब 2010 में kerala में प्रोफेसर टीजे जोसेफ का हाथ काटने की घटना हुई थी। प्रोफेसर जोसेफ पर एक प्रश्न पत्र में पूछे गए सवाल के जरिए पैगंबर मोहम्मद साहब के अपमान के आरोप लगे थे। इसके बाद आरोप है कि पीएफआई कार्यकर्ताओं ने प्रोफेसर जोसेफ के हाथ काट दिए थे। अगर हम बात करें प्रोफेसर जोसेफ के बारे में तो उस समय उन्होंने कहा था कि पीएफआई एक आतंकवादी संगठन है जो इस्लाम की कट्टरपंथी विचारधारा को फैलाता है और लागू करता है। उनकी सभी गतिविधियां, जिनमें कि 2010 में मुझ पर हमला हुआ भी शामिल है, इसने समूचे भारत में आतंक की एक लहर पैदा करी। ये संगठन लोगों में एक शांतिपूर्वक जीवन और देश की धर्मनिरपेक्षता के लिए एक तरह से एक डिफरेंस पैदा करता है और उसके लिए खतरा भी बन चुका है। वहीं 2018 में kerala के एर्नाकुलम में सीएफआई के कार्यकर्ताओं ने वामपंथी छात्र संगठन एसएफआई मतलब स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया के छात्र नेता अभिमन्यु की हत्या कर दी थी। तब भी पीएफआई काफी ज्यादा सवालों के घेरे में आ गया था। और इसी साल की अगर बात करें तो उडुपी में जब मुस्लिम छात्राओं ने हिजाब को लेकर प्रोटेस्ट किया तो उनके पीछे भी पीएफआई के ही छात्र संगठन कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया यानी कि सीएफआई की ही रणनीति बताई गई थी।
दक्षिणी राज्यों में ये संगठन उत्तर भारत के मुकाबले ज़्यादा सक्रिय है। पीएफआई पर जिहाद को बढ़ावा देने के भी आरोप लगते रहे। अगर हम हाल की बात करें तो चाहे हम कानपुर की बात कर लें, उदयपुर की बात कर लें, पटना में संदिग्धों की गिरफ्तारी की बात कर लें, इन सभी में पीएफआई का नाम निकलकर सामने आया था। अगर हम पटना की बात करें तो पुलिस ने देश के खिलाफ साजिश रचने के आरोप में चार संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। ये हैं अतहर परवेज, मोहम्मद जलालुद्दीन, अरमान मलिक और एडवोकेट नूरुद्दीन जंगी। पुलिस के मुताबिक ये चारों ही पीएफआई से जुड़े हुए हैं। वहीं पीएफआई बिहार में साल 2016 सक्रिय है। पूर्णिया जिले में संगठन ने हेडक्वार्टर स्थापित करने की तैयारियां करी थी। इसके अलावा राज्य के 15 से ज़्यादा जिलों में ट्रेनिंग सेंटर भी चलाए गए हैं। पटना में गिरफ्तारियों के बाद अब जांच एनआईए कर रही है। एनआईए ने पीएफआई का नेटवर्क तलाशने के लिए बिहार के कई शहरों में छापेमारी भी करी। पटना में जांच से जुड़े अधिकारियों ने कई सारे मीडिया हैंडल्स को बताया कि पीएफआई अनपढ़, बेरोजगार और मुस्लिम युवाओं को टारगेट करके अपने साथ जोड़ रहा है। पुलिस जांच में सामने यह भी आया है कि युवाओं को हथियार चलाने की ट्रेनिंग भी दी गई है। पीएफआई के तार विदेशों से जुड़े होने और बाहर से फंडिंग होने की भी जांच की जा रही है। पुलिस को पीएफआई के अकाउंट में नब्बे लाख रुपए भी मिले हैं, जो कि कोई छोटी मोटी रकम नहीं है। वहीं अगर हम कानपुर हिंसा की बात करें तो कानपुर में पीएफआई काफ़ी सक्रिय रही है, लेकिन इसका कोई आधिकारिक दफ्तर शहर में नहीं है। पुलिस के मुताबिक बाबूपुराव इलाके में पीएफआई की गतिविधियां दिखती रहती हैं। Student Islamic movement of India यानी कि सिमी पर बैन लगने के बाद इससे जुड़े लोग भी पीएफआई से जुड़ गए। कानपुर में सीएएनआरसी विरोधी आंदोलन के दौरान पीएफआई काफ़ी सक्रिय रहा था और इसके पांच सदस्यों को गिरफ्तार भी किया गया था। इन सभी को बाबूपुरा इलाके से ही गिरफ्तार किया गया था। पुलिस के मुताबिक पीएफआई ने सीए विरोधी आंदोलन की फंडिंग की थी। पुलिस ने इस संबंध में चार्जशीट भी दाखिल करी थी। हाल ही में तीन जून को कानपुर में हुई हिंसा की जांच के दौरान भी पीएफआई की भूमिका सामने आई थी। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार किए गए लोगों में से तीन पीएफआई के सदस्य हैं। कानपुर में हिंसा की जांच एसआईटी कर रही है और सूत्रों की माने तो चार्जशीट में पीएफआई सदस्यों पर भी आरोप तय कर दिए गए हैं। वहीं अगर हम उदयपुर की बात करें तो टेलर कन्हैयालाल के पूरे मामले में पुलिस ने जिन लोगों को गिरफ्तार किया था उनका भी कनेक्शन पीएफआई से जुड़े होने का दावा किया गया था, लेकिन अब तक की जांच में पीएफआई के खिलाफ खास कुछ भी निकलकर सामने नहीं आया। जांच से जुड़े अधिकारियों के मुताबिक हत्यारों या फिर उनके सहयोगियों के पीएफआई से जुड़े होने के सबूत ठोस रूप से नहीं मिले। उदयपुर में पीएफआई का कोई दफ्तर भी नहीं है। हालांकि अधिकारी ये मानते हैं कि देश के बाकी हिस्सों की तरह उदयपुर में भी पीएफआई का नेटवर्क हो सकता है। राजस्थान में पीएफआई का नेटवर्क वैसे भी जांच एजेंसियों के रडार पर ही है। वहीं पीएफआई की जड़ें उन्नीस सौ बयानवे में बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद मुसलमानों के हितों की रक्षा के लिए खड़े हुए आंदोलन से जुड़ती हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में kerala में मुसलमानों ने नेशनल डेवलपमेंट फंड मतलब कि एनडीएफ की स्थापना करी थी। स्थापना के बाद से ही एनडीएफ ने kerala में अपनी जड़ें मजबूत करी और इसकी लोकप्रियता बढ़ती चली गई। इस संगठन की सांप्रदायिक गतिविधियों में संलिप्तता भी सामने आई थी। वहीं साल 2003 में कोझिकोड के मराड़ बीच पर आठ हिंदुओं की हत्या में एनडीएफ के कार्यकर्ता गिरफ्तार हुए थे और इस घटना के बाद बीजेपी ने एनडीएफ के आईएसआई से संबंध होने के आरोप लगाए, जिन्हें साबित नहीं किया जा सका। kerala के अलावा दक्षिण भारतीय जिलों तमिलनाडु, कर्नाटका में भी मुसलमानों के लिए काम कर रहे संगठन सक्रिय थे। कर्नाटक में कर्नाटक फोरम ऑफ डिग्निटी यानी केएफडी और तमिलनाडु में मनिथी निधि पसाराई मतलब कि एमएनपी नाम के संगठन जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं।
इन संगठनों का भी हिंसक गतिविधियों के नाम आता रहता है। नवंबर 2006 में दिल्ली में हुई एक बैठक के बाद एनडीएफ और ये संगठन एक होकर PFI बन गए। इस तरह साल 2007 में PFI अस्तित्व में आया और आज 20 से भी ज़्यादा राज्यों में ये संगठन काम कर रहा है। लेकिन अब PFI एक संगठित नेटवर्क है, जिसकी देश के 20 से भी ज़्यादा राज्यों में मौजूदगी है। PFI की एक राष्ट्रीय समिति होती है और राज्यों की अलग अलग समितियाँ। ग्राउंड लेवल पर इसके वर्कर्स होते हैं। समिति के सदस्य हर तीन साल में होने वाले चुनाव में चुने जाते हैं। 2009 में PFI ने अपने राजनीतिक दल एसडीपीआई मतलब कि social democratic party of India और छात्र संगठन सीएफआई मतलब कि कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया का भी गठन किया था। जैसे जैसे PFI का प्रभाव बढ़ता गया, कई राज्यों के अन्य संगठन भी PFI के साथ जुड़ते चले गए। गोवा का सिटीजन फोरम, पश्चिम बंगाल का नागरिक अधिकार सुरक्षा समिति, आंध्र प्रदेश का एसोसिएशन ऑफ सोशल जस्टिस और राजस्थान का community social and education society, ये सभी संगठन PFI का अब हिस्सा हो चुके हैं। देश भर में आधार बनाने के बाद PFI ने अपना मुख्यालय भी कोझिकोड से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया है और अब PFI देश के अधिकतर हिस्सों में सक्रिय है। लेकिन इसके बावजूद आधार दक्षिण भारत में ही है। हाल ही में जब कर्नाटका में हिजाब विवाद हुआ तो सीएफआई और PFI ने अपनी जड़ें मजबूत करने के लिए उसका जमकर इस्तेमाल किया। बेंगलोर, उडुपी, मंड्या और बेंगलुरु में इस संवाददाता को PFI और सीएफआई का प्रभाव स्पष्ट रूप से नजर आया कि किस तरीके से ये अपनी बात को फैला रहे हैं। हिजाब के लिए आंदोलन कर रही छात्राएं और मंड्या में नारेबाजी के बीच चर्चित हुई छात्रा ने PFI से अनुमति मिलने के बाद ही कई सारे मीडिया पोर्टल से बात करी थी। अब PFI पर उठ रहे सवालों के बीच PFI के चर्चित नेता और राष्ट्रीय महासचिव अनीस अहमद ने कुछ बातें मीडिया के सामने रखी हैं और उनके सामने मीडिया ने वो सवाल भी रखे जो कि PFI पर लगातार उठते रहते हैं। पहले सवाल की अगर हम बात करें तो जैसे कि PFI को एक ऐसे संगठन के रूप में देखा जाता है जो कि भारत में हिंसा को बढ़ावा देता है, लेकिन आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? तो इसके ऊपर भाई साहब का कहना था कि हम एक सामाजिक संगठन है जो गरीबों, वंचितों और दबे कुचलों वर्ग के लिए उत्थान के लिए काम करते हैं। हम कई फोकस एरिया में काम करते हैं। हम सबसे ज़्यादा ध्यान शिक्षा पर देते हैं और इसे लेकर कई प्रोजेक्ट भी चला रहे हैं। इसके अलावा हम गरीब लोगों को लीगल एड मतलब कानूनी सहायता देते हैं। हम जन विरोधी नीतियों के खिलाफ सामाजिक, राजनीतिक स्टैंड लेते हैं और इसका विरोध भी दर्ज कराते हैं। सीधी सीधी सी बात यह है कि ये लोग क्या चेहरा दिखाकर क्या काम कर रहे हैं, ये बात अभी तक स्पष्ट हो नहीं पा रही है। और अगर ये चीज़ जल्दी स्पष्ट नहीं होती तो सीधी सी बात है ये बातें यूं ही बढ़ती जाएंगी और कहीं ना कहीं परेशानियां भी इसी तरीके से बढ़ती रहेंगी। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।